सो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपका अपना YouTube channel education by Guptaji पर। सो दोस्तों, इस क्लास में देखेंगे class 12 Hindi 100 मार्क्स के वैसे वीवीआई ऑब्जेक्टिव प्रश्न जो कि आपकी बोर्ड परीक्षा में सीधे देखने को मिलेगा। तो चलिए दोस्तों, बिना देरी करते हुए इस वीडियो को शुरू करते हैं। जो भी विद्यार्थी इस वीडियो को देख रहे हैं, वीडियो को शुरू से लेकर आखिरी तक जरूर देखें। सो दोस्तों, आपको बता दें कि इस वीडियो में जो भी प्रश्न है काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो आप लोग सभी प्रश्न को अच्छी तरह से याद कर ले। सो दोस्तों, आपको बता दें कि यह वीडियो आर्ट्स, साइंस, कॉमर्स सभी विद्यार्थियों के लिए है, तो आप लोग प्रॉपर इस वीडियो को अंत तक देखें और सभी प्रश्न को याद कर ले। इससे पहले आप लोग इस वीडियो को लाइक नहीं किए तो एक लाइक जरूर कर दे, साथ ही इस वीडियो को अपने व्हाट्सएप ग्रुप, फेसबुक ग्रुप में भी शेयर कर दे ताकि और भी विद्यार्थी इस वीडियो को देख सके। तो चलिए दोस्तों, एक एक करके सभी प्रश्न को देखते हैं। तो दोस्तों, आपकी स्क्रीन पे आपका पहला प्रश्न है, ओ सदानीरा निबंध किस पुस्तक से लिया गया है? सो दोस्तों, आपसे बोर्ड परीक्षा में पूछ सकता है ओ सदानीरा निबंध किस पुस्तक से लिया गया है। नीचे चार ऑप्शन दिया है, इसका जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी होगा, बोलते छंद से लिया गया है। तो दोस्तों, एक का राइट आंसर ऑप्शन सी है। अगले प्रश्न दो नंबर है, कृष्ण का विलोम है। सो दोस्तों, आपसे एग्जाम में पूछ सकता है कृष्ण का विलोम है, इसका जो सही आंसर है ऑप्शन सी है, जो कि शुक्ल है। तो दोस्तों, दो का राइट आंसर ऑप्शन सी है। अगले प्रश्न तीन नंबर है, स्तुति का विलोम है। तो दोस्तों, इसका जो सही आंसर है, करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए है, निंदा। तो दोस्तों, तीन का राइट आंसर ऑप्शन ए है। अगले प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, चार नंबर प्रश्न काफी महत्वपूर्ण प्रश्न कह रहा है कि यथार्थ के इस लेन देन का नाम ही संसार है, यह पंक्ति किसके द्वारा लिखी गई है? तो दोस्तों, इसका जो सही आंसर है ऑप्शन बी है, जो कि मल्ल जी के द्वारा लिखी गई है। तो चार का राइट आंसर ऑप्शन बी है। अगले प्रश्न पांच नंबर है, जिसका जन्म पहले हुआ हो बड़ा भाई, यानी कि वह है, यानी कि जिसका जन्म पहले हुआ हो वह है। तो इसका जो सही आंसर है, करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी है, अग्रज। तो दोस्तों, पांच का राइट आंसर ऑप्शन सी है। अगले प्रश्न छह नंबर है, जिसके बिना काम न चल सके के लिए एक शब्द है, जिसके बिना काम न चल सके के लिए एक शब्द है। तो इसका जो सही आंसर है, करेक्ट आंसर है, आप लोग कमेंट करके बताइए क्योंकि काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन ए है राइट आंसर, ठीक है। तो अगले प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, सात नंबर प्रश्न है, मुक्तिबोध का जन्म स्थल कहाँ है? मुक्तिबोध का जन्म स्थल मुक्तिबोध का जन्म स्थल कहाँ है? तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन यहाँ पे बी है, यानी कि बी इसका करेक्ट आंसर है, सैफपुर में है। तो सात का राइट आंसर ऑप्शन बी है।
अगले प्रश्न आठ नंबर है, झंझट शब्द का पर्यायवाची होगा। सो दोस्तों आप लोग कमेंट करके बताइए झंझट शब्द का पर्यायवाची शब्द क्या होगा। तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन सी है, जो कि बबाल। तो दोस्तों आठ का राइट आंसर ऑप्शन सी है। अगले प्रश्न नौ नंबर है, डरावना शब्द का पर्यायवाची होगा। सो आप लोग आंसर जानते हैं तो कमेंट करके बताइए डरावना शब्द का पर्यायवाची होगा। यह सब प्रश्न आप क्लास टेंथ में भी पढ़ चुके हैं। तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन यहाँ पे डी हो जाएगा, जो कि भयानक। तो दोस्तों नौ का राइट आंसर ऑप्शन डी है। अगले प्रश्न दस नंबर है, पंचायती राज में क्या खो गया है। पंचायती राज में क्या खो गया है, इसका जो सही आंसर है ऑप्शन सी है, पंच परमेश्वर खो गया है। तो दस का राइट आंसर ऑप्शन सी है। अगले प्रश्न ग्यारह नंबर है, नीलगाय शब्द कौन सा समास है। सो दोस्तों आप लोग कमेंट के कमेंट करके बताइए नीलगाय शब्द कौन सा समास है। नीचे यहाँ पे चार ऑप्शन दिया है। ऑप्शन ए है तत्पुरुष समास, ऑप्शन बी है क्रमधारय समास, ऑप्शन सी है द्वंद्व समास, ऑप्शन डी है द्विगु समास। तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन बी हो जाएगा क्रमधारय समास। तो ग्यारह का राइट आंसर ऑप्शन बी है। अगले प्रश्न बारह नंबर है, नवयुवक शब्द कौन सा समास है। सो दोस्तों नवयुवक शब्द कौन सा समास है, इसका जो सही आंसर है ऑप्शन सी है क्रमधारय समास है। तो बारह का राइट आंसर ऑप्शन सी है। सो दोस्तों अभी तक इस वीडियो को शेयर नहीं किया है तो सबसे पहले आप लोग शेयर कर दे, ताकि जो भी छात्र एग्जाम देंगे वह भी इस वीडियो को देख सके। अगले प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं जो तेरह नंबर प्रश्न है, रस्सी का टुकड़ा के रचनाकार हैं। तो इसका जो सही आंसर है, करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी है, जो कि गाई डी मोपासा इसका जो कि लेखक रचनाकार है। तो तेरह का राइट आंसर ऑप्शन बी है। अगले प्रश्न चौदह नंबर है, सेना शब्द है। सो आप लोग कमेंट करके बताइए सेना शब्द क्या है। तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन ए है, स्त्रीलिंग शब्द है। तो चौदह का राइट आंसर ऑप्शन ए है। अगले प्रश्न पंद्रह नंबर है, कवि शब्द स्त्रीलिंग रूप है। कवि शब्द का स्त्रीलिंग रूप है। तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन हम बात कर ली तो सी इसका राइट आंसर है कवित्री, यानी कि कवि शब्द का स्त्रीलिंग रूप क्या हो जाएगा, तो कवित्री हो जाएगा। तो पंद्रह का राइट आंसर ऑप्शन सी है। अगले प्रश्न सोलह नंबर है, कह रहा है कि कौन लेखक कांगो के शिक्षा मंत्री कौमा वित्त मंत्री एवं प्रधानमंत्री रह चुके हैं, यानी कि कौन लेखक है जो कि कांगो के शिक्षा मंत्री कौमा वित्त मंत्री एवं प्रधानमंत्री रह चुके हैं। तो इसका जो सही आंसर है, करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी है, जो कि हेनरी लोपेज। तो सोलह का राइट आंसर ऑप्शन सी है। अगले प्रश्न सत्रह नंबर है, निम्न में शुद्ध शब्द है, यानी कि इन चारों में जो शुद्ध शुद्ध शब्द कौन सा है, यानी कि सही शब्द इसमें से कौन सा है। तो इसका जो सही आंसर है, करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए है प्रशंसा। बाकी भाई जो भी है यहाँ पे कुछ ना कुछ इसमें टूटी है, ठीक है। तो सत्रह का सही आंसर ऑप्शन ए है।
अगले प्रश्न अठारह नंबर है, सत शब्द है। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर है ऑप्शन ए है तत्सम, ठीक है। अठारह का राइट आंसर ऑप्शन ए है। अगले प्रश्न उन्नीस नंबर है, कलक की मौत पर शीर्षक में कलक का क्या नाम है? तो इसका जो सही आंसर होगा यहाँ पे उन्नीस का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, ठीक है। अगले प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं बीस नंबर प्रश्न है, द का उच्चारण स्थान क्या है? द का उच्चारण स्थान क्या है? तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन बी है, दत्त क्या है जो कि उच्चारण स्थान है। तो बीस का सही आंसर ऑप्शन बी है। अगले प्रश्न इक्कीस नंबर है, सुबह हुई इसलिए पक्षी चहक उठे वाक्य है। सो आप लोग कमेंट करके बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। यहाँ पे चार ऑप्शन दिया है, इसी तरह बोर्ड परीक्षा में चार ऑप्शन देखने को मिलेगा। जो भी आंसर सही लगेगा उसके, उसको ओ एम आर सीट में गोला करना रहेगा। तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन यहाँ पे बी हो जाएगा, बी में है जो कि मिश्र वाक्य। तो इक्कीस का राइट आंसर ऑप्शन बी है। अगले प्रश्न बाईस नंबर है, अकाल पड़ेगी और लोग मरेंगे वाक्य है। अकाल पड़ेगी और लोग मरेंगे वाक्य है। तो इसका जो सही आंसर होगा, करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी हो जाएगा, संयुक्त वाक्य है। तो बाईस का राइट आंसर ऑप्शन सी है। अगले प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं तेईस नंबर प्रश्न है, हिंदी कहानी के विकास में मील का पत्थर कौन सी कहानी मानी जाती है? तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन ए है, उसने कहा था। यदि अगर आप कहानी अच्छी तरह से पढ़े होंगे तो ए टू जेड जो प्रश्न है बन जाएगा। तो तेईस का राइट आंसर ऑप्शन ए है। अगले प्रश्न चौबीस नंबर है, निम्न में से सार्वनामिक विशेषण है। तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन ए है, ऐसा आदमी नहीं देखा। यानी कि निम्न में से सार्वनामिक विशेषण है तो ऐसा आदमी नहीं देखा। चौबीस का राइट आंसर ऑप्शन ए है। अगले प्रश्न पच्चीस नंबर है, प्रेम शब्द का विशेषण है। सो आप लोग कमेंट करके बताइए प्रेम शब्द का विशेषण क्या है। तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन ए है, प्रेमी। तो पच्चीस का राइट आंसर ऑप्शन ए है। सो दोस्तों आप लोग चैनल पे नए हो, चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में एक बेल आइकन होगा उसको भी दबा के अलाउ कर लीजिए ताकि इसी तरह के वीडियो आपको मिलता रहे सबसे पहले। तो चलिए दोस्तों अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। तो अगले प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं जो छब्बीस नंबर प्रश्न कह रहा है कि रोज शीर्षक कहानी में किसने पूछा तुम कुछ पढ़ती लिखती नहीं। तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन ए है, जो कि लेखक ने पूछा। तो छब्बीस का राइट आंसर ऑप्शन ए है। दोस्तों यह वीडियो है जो कि साइंस, आर्ट्स, कॉमर्स सभी हिंदी सौ, जो सभी के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है, ठीक है, क्योंकि आप सभी को पता होगा हिंदी सौ मार्क्स का होता है तीनों का, ठीक है, साइंस का भी, आर्ट्स का भी और कॉमर्स का, ठीक है। तो आप लोग जो भी स्टूडेंट हो सभी याद कर लीजिए। अगले प्रश्न सत्ताईस नंबर है, नकलची शब्द में प्रत्यय है। तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन डी है, जो कि ची क्या है, प्रत्यय है। तो 27 का राइट आंसर ऑप्शन डी है। अगले प्रश्न 28 नंबर है, महिमा शब्द में प्रत्यय है। तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन यहाँ पे सी हो जाएगा, ईमा क्या है जो कि प्रत्यय है। 28 का राइट आंसर ऑप्शन सी है। आपको परीक्षा में सही से प्रश्न को पढ़ के समझ लेना है, ऑप्शन को पढ़ के समझ लेना है, उसके बाद ही आंसर गोला करना है, नहीं तो गलती करके आ जाना है, ठीक है, बाद में पछताइएगा। अगले प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, जो प्रश्न है यहाँ पे 29 नंबर कह रहा है कि एक लेख और एक पत्र में भगत सिंह ने किसको पत्र लिखा था। तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन ए है, सुखदेव को जो कि पत्र लिखा था। तो 29 का राइट आंसर ऑप्शन ए है। अगले प्रश्न 30 नंबर है, रात शब्द है। दोस्तों रात जो शब्द है वह कौन सा शब्द है? तो इसका जो सही आंसर है, करेक्ट आंसर है ऑप्शन यहाँ पे बी है, तद्भव शब्द है। तो 30 का राइट आंसर ऑप्शन बी है। अगले प्रश्न 31 नंबर है, शंख शब्द है। तो इसका जो सही आंसर है, करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी है, तत्सम शब्द है। तो 31 का राइट आंसर ऑप्शन सी है। अगले प्रश्न 32 नंबर है, कह रहा है कि सरैया मन ताल का जल कैसा है। तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन बी है, जो कि स्थिल, यानी कि स्थिल इसका जो जल है, है। तो 32 का राइट आंसर ऑप्शन बी है। अगले प्रश्न 33 नंबर है, सिपाही की माँ एकांकी की कथा वस्तु है। तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन ए है, निम्न मध्य वर्ग की। तो दोस्तों 33 का राइट आंसर ऑप्शन ए है। अगले प्रश्न 34 नंबर है, जायसी का जन्म स्थान है। तो इसका जो सही आंसर है, करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी है, जायस कब्र अमेठी में। तो 34 का राइट आंसर ऑप्शन सी है। अगले प्रश्न 35 नंबर है, आकाश पाताल एक करना मुहावरे का अर्थ है। तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन यहाँ पे डी हो जाएगा, कठिन परिश्रम करना। तो 35 का राइट आंसर ऑप्शन डी है। सो दोस्तों इससे पहले बहुत सारे वीडियो अपलोड हो चुका है चैनल पे, तो आप चैनल पे जाके एक एक वीडियो को देख लीजिए ताकि आपका परीक्षा में कहीं से भी प्रश्न आए उसका जवाब आप लोग आसानी से दे सके। सो अगले प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, 37 नंबर प्रश्न कह रहा है कि र भत्ती गो खरी कन्नी में बछड़ा हित पाई यह पंक्ति किस शीर्षक कविता से है। तो इसका जो सही आंसर होगा, करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन यहाँ पे सी हो जाएगा, क्योंकि सूरदास के पद से लिया गया है, ठीक है। तो 37 का राइट आंसर ऑप्शन सी है। अगले प्रश्न 38 नंबर है, नाभादास जी किस धारा के संत थे, यानी कि नाभादास जी किस धारा के संत थे। यहाँ पे चार ऑप्शन दिया है, आप लोग कमेंट करके बताइए इन चारों में से करेक्ट आंसर कौन है। तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन हम बात कर ले तो यहाँ पे सी इसका राइट आंसर है, वैष्णव दर्शन के। तो 38 का राइट आंसर ऑप्शन सी है।
अगले प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं उनचालीस नंबर प्रश्न है, छत्रसाल दशक के कितने छंदों में महाराजा छत्रसाल की वीरता का यशोगान किया गया है? तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन यहाँ पे डी हो जाएगा, जो कि दस छंदों में जो कि हम बात कर ले महाराजा छत्रसाल की वीरता का यशोगान किया गया है। तो उनचालीस का राइट आंसर ऑप्शन डी है। सो दोस्तों आप लोग वायरल पेपर लेने के लिए आप लोग हमारे टेलीग्राम ग्रुप व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। अगले प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं चालीस नंबर प्रश्न है, इतने पास अपने शीर्षक संकलन किस कवि के द्वारा लिखा गया है? तो इसका जो सही आंसर है, करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी है, जो कि शमशेर बहादुर सिंह के द्वारा लिखा गया है। तो चालीस का राइट आंसर ऑप्शन डी है। अगले प्रश्न इकतालीस नंबर है, घुटने टेकना मुहावरे का अर्थ है। तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन ए है हार मानना। तो इकतालीस का राइट आंसर ऑप्शन ए है। अगले प्रश्न बयालीस नंबर है, तुलसीदास के दीक्षा गुरु थे। दोस्तों तुलसीदास के जो दीक्षा गुरु थे वह थे नरसी दास, ठीक है। तो बयालीस का राइट आंसर ऑप्शन बी है। अगले प्रश्न तैंतालीस नंबर है, खारा का विलोम है। तो दोस्तों खारा का जो विलोम हो जाएगा वह हो जाएगा ऑप्शन सी मीठा। तो तैंतालीस का राइट आंसर ऑप्शन सी है। अगले प्रश्न चौवालीस नंबर है, पंचवटी कौन सा समास है? तो दोस्तों पंचवटी कौन सा समास है, इसमें देख सकते हैं पंचवटी, यानी कि इसमें संख्या का बोध हो रहा है, यानी कि यह द्विगु समास के अंतर्गत आ जाएगा। तो चौवालीस का राइट आंसर ऑप्शन सी है। अगले प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं पैंतालीस नंबर प्रश्न है, समाज का विशेषण है। तो दोस्तों समाज का जो विशेषण हो जाएगा वह हो जाएगा सामाजिक, यानी कि ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर। तो दोस्तों एक एक प्रश्न काफ़ी महत्वपूर्ण है, आप लोग एक एक प्रश्न को ध्यान से सुने, ध्यान से याद कर ले, ताकि परीक्षा में आए उसका जवाब दे सके, ठीक है। अगले प्रश्न छियालीस नंबर है, अपना उल्लू सीधा करना मुहावरे का अर्थ है। तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन बी है, अपना काम निकालना, ठीक है। तो छियालीस का राइट आंसर ऑप्शन बी है। अगले प्रश्न सैंतालीस नंबर है, जिसने गुरु से दीक्षा ली हो एक शब्द में कहा जाता है। तो इसका जो सही आंसर है, करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी है, जो कि दीक्षित कहा जाता है। तो सैंतालीस का राइट आंसर ऑप्शन बी है। अगले प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, जो अड़तालीस नंबर प्रश्न कह रहा है कि उसने कहा था कहानी के नायक है, यानी कि उसने कहा था इस कहानी का नायक कौन है। यहाँ पे चार ऑप्शन दिया है, जो कि ऑप्शन ए है लहना सिंह, ऑप्शन बी है बोधा सिंह, ऑप्शन सी है वजीरा सिंह और ऑप्शन डी है हजरा हजारा सिंह। यानी कि चार ऑप्शन है और इसमें से पूछ रहा है कि इसका नायक कौन है, यानी कि मेन इस कहानी का पात्रता कौन है, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन यहाँ पे ए हो जाएगा, जो कि लहना सिंह, ठीक है। तो अड़तालीस का राइट आंसर ऑप्शन ए है। अगले प्रश्न उनचास नंबर है, हाथ पैर कौन सा समास है? हाथ पैर कौन सा समास है? तो वह है, हम बात करें तो द्वंद्व समास के अंतर्गत आता है। उनचास का राइट आंसर ऑप्शन ए है, ठीक है। जैसे ही आप देखिएगा इस बीच में रिकरिंग है, डैश है, इसका मतलब है कि यह द्वंद्व समास के अंतर्गत आएगा, ठीक है। जिसमें संख्या का बोध होगा उस वह द्विगु समास के अंतर्गत आएगा, ठीक है। अगले प्रश्न यहाँ पे पचास नंबर है, तुलसीदास किस काल के कवि हैं? सो आप लोग कमेंट करके बताइए तुलसीदास किस काल के कवि हैं। तो आप लोग जल्दी से कमेंट करके बताइए तुलसीदास किस काल के कवि। इस प्रश्न का आंसर आप लोग कमेंट करके बताइए, क्योंकि काफ़ी इजी प्रश्न है, ठीक है। सो आपको बता दें इस क्लास में, इस वीडियो में टोटल यहाँ पे हिंदी 100 मार्क्स के 50 ऑब्जेक्टिव प्रश्न थे। तो पहले से आपको कितने प्रश्न याद थे सही सही नीचे कमेंट करें। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को एक लाइक जरूर करके जाइएगा और साथ ही इस वीडियो को अपने व्हाट्सएप ग्रुप, फेसबुक ग्रुप, अपने दोस्त में शेयर कर दीजिए, ताकि आपका भी दोस्त इस वीडियो को देख सके और वह बोर्ड परीक्षा में अगर ऐसा प्रश्न आए तो उसका जवाब आसानी से दे सके। सो आप लोग कमेंट करके जाइएगा इस प्रश्न का जवाब, ठीक है, क्योंकि यह प्रश्न काफ़ी इजी है, ठीक है। सो आप लोग कमेंट करके जाइएगा। सो आप लोग चैनल पे नए हो, चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, ताकि इसी तरह के वीडियो आपको मिलता रहे सबसे पहले। तो चलिए दोस्तों, फिर मिलेंगे किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।